इंटर की पढ़ाई के बाद Mumbai चले गए, फिल्मों में काम करने का एक सपना लेकर। स्ट्रगल किया लेकिन कुछ हाथ नहीं लगा। वापस घर लौटे, पुलिस भर्ती में शामिल हुए, UP Police में SI यानी सब इन्स्पेक्टर बने। सिनेमा का सपना भले ही पूरा ना हुआ हो, लेकिन पुलिस सर्विस में रहते हुए ही Bhojpuri cinema के स्टार जरूर बन गए। ये कहानी है UP Police के इन्स्पेक्टर Anand Kumar Ojha की, जो Bhojpuri cinema में एक जाना माना चेहरा है। इंडिया टुडे के सिराज अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक बचपन से फिल्मों में काम करने का सपना पाले Anand ने साल उन्नीस सौ छियानवे में इंटर की पढ़ाई के बाद घर छोड़ दिया था और Mumbai चले गए थे। उस वक्त उनकी जेब में तेरह रुपए और कुछ दोस्तों से मांगे हुए पैसे थे। सिनेमा का सपना लिए Mumbai जाने वाले हर व्यक्ति की तरह Anand ने भी स्टूडियो स्टूडियो खूब चक्कर काटे, लेकिन नतीजा कुछ नहीं निकला। अपने स्ट्रगल के दौरान उन्होंने Mumbai में गार्ड की नौकरी भी की। महीनों की कोशिशों के बाद आखिर उनका सब्र जवाब दे गया। Anand Mumbai से अपने गांव लौट आए। Anand के भाई रेलवे में नौकरी करते हैं। उस समय UP Police में भर्ती निकली थी। गांव लौटने पर उनके भाई ने सलाह दी कि वो पुलिस में नौकरी के लिए अप्लाई करें। Anand ने टेस्ट दिया और साल उन्नीस सौ निन्यानवे में वो UP Police में SI बन गए। उनकी पहली पोस्टिंग थी गाजियाबाद में। इसके बाद वो तब के मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव की सिक्योरिटी में भी शामिल रहे। सिराज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक Anand की पुलिस की नौकरी अच्छी चल रही थी, लेकिन मन में वो सपना था जिसको उन्होंने बचपन से जिया था। नौकरी के दौरान एक बार Anand छुट्टी लेकर अपने गांव गए हुए थे। उन्हें पता चला कि भोजपुरी फिल्मों के डायरेक्टर निर्मल पांडे वहीं एक फिल्म की शूटिंग कर रहे हैं। वो जख्म फिर से हरा हो गया जो उन्हें Mumbai में मिला था। खैर, Anand निर्मल पांडे से मिले, उनसे अपने सपने के बारे में भी बताया। इसके बाद Anand ने अपने सपने को दोबारा चेस करना शुरू किया। दो हज़ार छह सात के दौरान Anand ने बिहार में भारतीय नाटक संस्था में काम किया। इसके बाद उन्होंने लखनऊ में मार्शल आर्ट्स की ट्रेनिंग ली और इसी दौरान उनकी मुलाकात Bhojpuri cinema के सुपरस्टार और अब सांसद रवि किशन से हुई। रवि किशन ने उन्हें अपने साथ काम करने का ऑफर दे दिया। Anand ने जो सपना देखा था वो अब पूरा हो रहा था। बॉलीवुड डायरेक्टर धीरज कुमार ने उन्हें राहुल राय के साथ एक फिल्म करने का ऑफर दिया और यहीं से सिलसिला शुरू हो गया। Anand को बॉलीवुड में तो ज़्यादा फिल्में नहीं मिली, लेकिन Bhojpuri cinema के वो स्टार बन गए। बताया जा रहा है कि Anand को वेब सीरीज करने के भी ऑफर मिले हैं, लेकिन समय की कमी की वजह से वो इन प्रोजेक्ट्स को साइन नहीं कर पाए। Anand अपने सीनियर अफसरों का धन्यवाद देते हुए कहते हैं कि उनके समर्थन के बिना वो ये सब कभी नहीं कर पाते। आपके लिए तमाम जानकारी लेकर आए हैं हमारे साथी सौरभ त्रिवेदी। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।
आपको सेहतमंद बनाने, हेल्थ की दुनिया के सब हाल बताने, आपको आपकी बॉडी के और करीब लाने, एक्सपर्ट्स के जरिए आपकी अवेयरनेस चमकाने, तंदुरुस्त रहना होगा नई लत। देखिए The Lallantop पर सेहत, सोमवार से शुक्रवार दोपहर एक बजे।